तो दोस्तों, क्या आपसे अब भी चावल की रोटी अच्छी, सुपर सॉफ्ट और फुली फुली बनती ही नहीं है? तो कोई बात नहीं, आज मैं आपके लिए फिर से एक नई ट्रिक लेकर आई हूँ जिससे आपकी चावल की रोटी सॉफ्ट बनेगी और टूटेगी भी नहीं। आज हम कुकर में और बिना बेलन चलाए ये चावल की रोटी बनाना सीखेंगे। तो चलिए आज की नई रेसिपी शुरू करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों, हमें लेना है तीन कप चावल का आटा और इसे आज हम सीधे बोल में डाल रहे हैं। हम सॉफ्ट रोटी बनाने के लिए, चावल की सॉफ्ट रोटी बनाने के लिए गर्म पानी करते हैं और उसमें चावल का आटा डालते हैं, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि आटा बहुत ज़्यादा चिपचिपा हो जाता है, तो इसीलिए आज मैं नई ट्रिक लेकर आई हूँ। तो आटे के अंदर हमने डाला है chilli flakes, kasuri methi, हरी धनिया और बारीक कटी हुई प्याज और ग्रेट किया हुआ गाजर। तो दोस्तों, गाजर और प्याज डालने से इसमें बहुत अच्छा टेस्ट आता है और ये हेल्दी भी बन जाती है। अब इसमें डालेंगे हमारे स्वाद अनुसार नमक और दो चम्मच तेल और इन सभी चीज़ों को मिक्स करके इसमें नॉर्मल पानी डालकर चपाती की जैसे ही आटा लगाना है। बहुत सारे लोगों ने मेरी पिछली दोनों चावल की रोटी का वीडियो देखा था और बहुत ज़्यादा उसमें व्यूज़ भी आए थे, लेकिन कई लोगों के साथ ये प्रॉब्लम हुई थी कि उबलते हुए पानी में जब हम चावल का आटा डालते हैं तो समझ नहीं पाते हैं कि पानी कितना ले और आटा कितना ले, उससे उनका जो आटा है वो काफ़ी ज़्यादा चिपचिपा, काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट हो जाता है। लेकिन आज जो ट्रिक हम लेकर आए हैं वो बहुत ही ज़्यादा यूनिक है और सबसे आसान भी है, जिससे आपका आटा जो है वो चिपचिपा नहीं होगा। तो आटा लगा लेने के बाद हमें लेना है एक मोल्ड, कोई भी आप डिब्बा या मोल्ड ले लीजिए, उसे थोड़ा सा ग्रीस कर लीजिए और जो आटा हमने अभी लगा कर रखा है ना, उसके आपको छोटे-छोटे बॉल्स बनाने हैं। तो मैंने यहाँ पर चार बॉल्स बनाए हैं और इसे हम इस मोल्ड में डालेंगे और अब हम इसे पकाएंगे। तो यहाँ पर दोस्तों आप इसे स्टीम भी कर सकते हैं, लेकिन स्टीम करने में आपको समय थोड़ा ज़्यादा लगेगा। तो आज मैं सीधे इसे कुकर में डालूंगी और दो से तीन सीटी इसे लगाऊंगी, जिससे आटा पक जाएगा और इससे आपकी रोटी काफ़ी सॉफ्ट बनेगी। बनाते वक्त वो टूटेगी नहीं, उस पर क्रैक्स भी नहीं आएंगी। तो चलिए, कुकर में हमने थोड़ा सा पानी डाला है और अब इसके अंदर एक स्टैंड रखेंगे और ये जो हमने चावल का आटा रखा है ना मोल्ड में, उसे डालना है। लेकिन इसे ढकना ज़रूरी है क्योंकि जब इस पर प्रेशर आएगा तो जो इसका पानी है वो आटे में गिरना नहीं चाहिए। तो इसे ढककर अब हमें कुकर का ढक्कन बंद करना है और इसे दो से तीन सीटी आने तक पकाना है। जैसे इसमें सीटी आ जाए, प्रेशर सारा डाउन हो जाए, तब हम इसे खोलेंगे और अब हम इस डब्बे को अलग करेंगे, मतलब इसमें से निकाल लेंगे।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों, इसमें कितना ज़्यादा जो इसका मॉइस्चर है वो प्लेट के ऊपर है, आटे में गिरा नहीं है। और ये अभी काफ़ी गर्म है, इसे ठंडा होने देंगी। तब तक हम एक बहुत ही टेस्टी सा रायता बनाएंगे। तो यहाँ पर मैंने लिया है दही, इसमें हमें डालना है ककड़ी, गाजर, प्याज और मैंने यहाँ पर अनार के दाने लिए हैं। इसमें हल्का स्वीटनेस आएगा, रायता बहुत टेस्टी लगेगा और इसे ज़्यादा हेल्दी और कलरफुल बनाने के लिए मैंने थोड़ा सा बीटरूट भी डाला है। अब इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक और अगर आपको थोड़ा स्पाइसी खाना हो तो आप इसमें हरी मिर्च बारीक काट कर भी डाल सकते हैं। अच्छे से मिक्स कर लीजिए और ये आपका हेल्दी और टेस्टी रायता बनकर तैयार हो चुका है। इसे हमें एक साइड रखना है और अब हम देख लेते हैं आटे को। तो आटा अब थोड़ा ठंडा हो चुका है, इसे आपको पूरा ठंडा नहीं करना है, थोड़ा ठंडा करना है ताकि आप इसे अच्छे से मसल पाएँ। और अब दोस्तों हमें देखिए ये सारे जो बॉल्स है उसे क्रश कर लेना है, उसे तोड़ लेना है और इसे अच्छे से मसलना है। दोस्तों चावल के आटे के अंदर ग्लूटेन नहीं होता है, लेकिन जब हम उसे पकाते हैं, कुक करते हैं तो उसमें काफ़ी ज़्यादा चिपचिपापन आ जाता है, मतलब उसमें एक बहुत ही अच्छा इलास्टिकनेस आ जाती है जिससे आपकी रोटी बनाते वक्त टूटती नहीं है और बहुत ही ज़्यादा मुलायम, सॉफ्ट और फुली फुली बनती है। लेकिन इसे आपको अच्छे से मलना है लगभग आठ से दस मिनट के लिए और फिर आपको इसकी रोटी बनानी है। चलिए हमने आटा मल लिया है, अब हमें लेना है एक पेड़ा। बहुत सारे लोगों को चावल की रोटी बेलने में काफ़ी प्रॉब्लम होती है, तो उसका भी आज मैं एक बहुत ही बढ़िया ट्रिक लेकर आई हूँ। तो आपको लेना है एक प्लास्टिक का पेपर जो हर घर में होता है, उसके ऊपर आपको थोड़ा सा तेल लगाना है और आटे के ऊपर भी हल्का तेल लगा लीजिए। और अब हमें फिर से प्लास्टिक के पेपर से कवर करना है और कोई भी एक मोटी प्लेट ले लीजिए और उससे इस पर प्रेस कर लीजिए। इससे आपकी रोटी अच्छे से फैल जाएगी, बिना बेले आप एक सेकंड में ये रोटी बना लेंगी। ये देखिए दोस्तों, बहुत सारे लोग थोड़ी मोटी रोटी खाना पसंद करते हैं चावल की, बहुत सारे लोगों को काफ़ी पतली रोटी पसंद है। अगर आपको मोटी, हल्की मोटी रोटी पसंद है तो आप अभी ही निकाल कर इसे सेक लीजिए और अगर आपको पतली रोटी पसंद है तो आप उंगलियों से इसे थोड़ा-थोड़ा फैला दीजिए, इससे इसके किनारे भी पतले हो जाएंगे और रोटी भी आसानी से फैल जाती है। तो यहाँ पर मैं आपको तीन तरीके दिखाऊंगी इस रोटी को बनाने के लिए। तो आप इसे हाथों से भी फैला सकते हैं, दूसरा कि आप इसे बेलन से भी बेल सकते हैं और अगर आपको रोटी बनाने का प्रैक्टिस है तो आप बिना प्लास्टिक के पेपर से भी इसे बना सकते हैं। तो जो तरीका आपको ज़्यादा पसंद आए मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। तो ये देखिए दोस्तों, हमने हाथों से फैलाया, परफेक्ट रोटी बनी है। कितना भी अलट उलट पलट कर लीजिए ये टूटेगी नहीं। और बेलन से फैलाना है तो आप बेलन से भी फैला सकते हैं, बिना चिपके बिना टूटे ये बनकर तैयार होती है।
चलिए अब मैं आपको दिखाती हूँ कि जब आप इसे चपाती की तरह बेलेंगे नॉर्मल पाटे पे रखकर बिना प्लास्टिक के पेपर से, तब भी आप इसे आसानी से बना सकते हैं। तब भी ये ना तो बेलन पे चिपकेगी, ना टूटेगी और ना ही इस पर क्रैक्स आएंगी। ये देखिए, बहुत ही शानदार ये रोटी बन चुकी है और अब हमें इसे सेकना है। तो मैंने यहाँ पर आयरन के तवे को अच्छे से गर्म कर लिया है। इस पर थोड़ा सा तेल लगाकर हमें इसे सेकना है और जैसे जैसे हम इसे सेकते जाएंगे आप देखिएगा कि रोटी काफ़ी ज़्यादा मुलायम, सॉफ्ट और फुली फुली बनेगी। तो हल्का हल्का आप तेल या घी लगा सकते हैं, इससे इसमें और भी ज़्यादा बढ़िया टेस्ट आएगा, हल्का पराठे जैसा स्वाद आएगा। और इसे आप दूर के सफ़र में भी ले जा सकते हैं और ये काफ़ी देर तक काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट बनी रहती है। ये देखिए दोस्तों, अब ये रोटी जो है वो फूलना स्टार्ट हो चुकी है, लेकिन ये ज़्यादा नहीं फूलेगी क्योंकि हमने इसमें प्याज डाली है। जो प्याज के छोटे-छोटे टुकड़े होते हैं ना, वो इस रोटी में आते हैं तो फूलने के लिए थोड़ी दिक्कत होती है। लेकिन अगर आप इसमें प्याज नहीं डालेंगे तो ये पिछले वीडियो की तरह फूले फूले गुब्बारे जैसी चावल की रोटी बनकर तैयार होगी। इसी तरीके से हमने सारी रोटी बना ली है और अब मैं आपको दिखाती हूँ कि ये कितनी ज़्यादा सॉफ्ट बनी है। दोस्तों, मैंने पिछले दोनों वीडियो से एक्सपीरियंस कर लिया है कि आपको ये रोटी बनाने में कहाँ प्रॉब्लम आती है। तो आज की रेसिपी को आप ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत अच्छी लगेगी ये रेसिपी। खाने में बहुत टेस्टी है, बनाने में उससे भी ज़्यादा आसान है और इसी तरीके से सॉफ्ट सॉफ्ट रोटी आप बना पाएंगी। तो अब दोस्तों, इस रोटी को आप एंजॉय कीजिए इस ठंडे ठंडे रायते के साथ। गर्मी में अगर आपको सब्ज़ी रोटी खाने का मन ना करे तो आप ये रेसिपी ट्राई ज़रूर कीजिए, बहुत अच्छी लगती है और बहुत ही लाइट लाइट भी है, मज़ेदार लगती है और हेल्दी भी है। तो आज की रेसिपी कैसे लगी हमें ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलिए।